अच्श एक हम ने डिस्कुस करनी है साइखो सोशल तेरी ऑफ एरिक रिक्सन इसको जो है वो हमने थोडा साठी तेयल में लेकर चलना हैै साइको सोशल तेरी ऑफ एरिक रिक्सन को हमने इसकी जरह बाइोग्राफी को भी देखना है उसके बाद जो है वो हमने और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें उसकी जो है वो एजुकेशन क्या थी और बाकी चीज़ें जो है वो सारे देखनी और फिर हमने इसके थेयरी को डिटेल में पढ़ गाए तो सबसे पहले में जो है बता दूँ कि एरिक रिक्सन उसका पूरा नाम था एरिक हमबर्गर रिक्सन ठीक है जी पंदरा जून 1902 को यह फ्रेंकफर्ट जर्मनी में पैदा हुआ और वाज अ प्रॉमिनन्ट साइको एनलिस्ट एंड डॉलमेंटल साइकोलोजिस्ट अच्छा जो बेसिंकली इसकी जो मदर थी वो एक डैनेश खतून थी His biological father left before अधिक्सन धर्थ उसका जो biological father था जो असल में real उसका फादर था वो उसकी पैदाई से पहले ही ज guitggle है वह उसको छोड़ के चला गया तो उसकी मान ने जो है उसका ब्रॉट अप किया उसकी मा का नाम था कारला अबरहमसन और उसका जो स्टेप फादर था ही वाज डॉक्टर थियोडोर हमबरगर आच्छा अरिक्सन जो था वो बिसिकली इनिशिल जो उसकी लाइफ थी उसमें वो आर्ट्स में जो है वो और पेंटिंग में वो बड़ा इंट्रेस्ट लेता था और वो पेंटिंग में ही अपना कैरियर बनाना चाहता था तो अरिक्सन ने इस मक्सद के लिए जो है वो यॉरप में बड़ा घूमा फिरा भी अपनी जो है वो जवानी के दोरान एज आर्टिस्ट 1927 में अरिक्सन ने अपनी जो है वो साइको अनलेटिकल ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी वियाना में और और बिकेम इनवाल्व इदा वियाना साइको अनलेटिकल सोसाइटी और उसमें जो है वो शमूलियत अखत्यार कर ली यहाँ पर जो है वो फिर एना 33 में जब ये नाजी रोस टू पावर इन जर्मनी अरिक्सन हो एड ज्यूश रूट्स इमिग्रेट टू दा युनाइट स्टेट्स उन्ने सो तेतीस में जब नाजी जो एक थे हिटलर वगारा थे उन्होंने जर्मनी पर जो पावर यूज की तो उन्होंने यहूदियों का कत यहूदि मजभ से जो है वो जाकर निकलती थी तो वहां से माइग्रेट कर गया यूनाइटेट स्टेट्स में क्योंकर वहां पर यहूदियों का कतले आम हो रहा था ही कॉंटिन्यूड इस साइको अनलेटिकल स्टडीज इन बोस्टन और बिकेम एस सिटीजन इन नाइंटी अरिक्सन's early career in the United States involved working with children. सबसे पहले जो है वो उसने बच्चों के साथ वहां पर United States में काम किया including at the Harvard psychological clinic अपना जो है वो including उसका जो एक क्लिनिक था psychological क्लिनिक Harvard तो वहां पर उसने mostly जो है वो शुरू में बच्चों के साथ काम किया His interest in child development led the foundation for his later work on the psychosocial stages of the development. तो basically उसका बच्चों के साथ ही जो काम था उसकी बेस पे ही जो उसने later on जो है वो psychosocial stage theory भी जिसको हम कहते हैं इसको stage theory भी कहते हैं psychosocial developmental theory भी हम इसको कहते हैं ठीक है तो उसने जो है वो पेश की During World War II, Erickson worked with Anna Freud in England focusing on the psychological well-being of children in war-torn areas. ठीक है दूसरी जंगे अजीम के दौरान Erickson ने Anna Freud के साथ काम किया England में और उन्होंने जो वो बच्चे जो जंग के तौरान जो थे वो disturbed हुए थे या मतासर हुए थे उनकी psychological well-being का जो है उन्होंने बहुत काम किया Erickson's most significant contribution is theory of the psychosocial development as I already discussed, outlined in his book Childhood and Society. अचा उसने अपनी जो किताब लिगी Childhood and Society 1950 में तो उसने जो है वो उसने अपनी psychosocial development जो है थे थे जो उसने वो दी. This theory expanded Freud's ideas, emphasis the social and cultural influence on personality development across the life span. इस theory जो है वो इस theory ने basically Freud की ideas को और जादा expand किया. इसने social and cultural influence personality के ओपर, personality development के ओपर जो cultural and social influence जो था इसने उस पर बड़ा जूर दिया. Erickson held various teaching positions including at Harvard University, the University of California and the Austin Riggs Center. यहाँ पे जो है उसने उस्ताद भी काम किया. He continued to refine and expand his theory eventually publishing his major work identity and the life cycle in 1959. उसने जो है वो अपनी theory को मजीद expand करता चला गया. उसमें मजीद work, researches वगरा करता चला गया. और उसने जो है वो फिर अपना दोबारा एक अपना काम publish करवाया identity and the life cycle के नाम से in 1959 जो है वो इसने बहुत detail में जो है वो अपने theory को discuss की. In subsequent years, Erickson wrote extensively on topics such as identity, youth and the cycle contribution to the understanding of human development. आने वालों सालों में फिर उसने जो है वो यूथ और life cycle जैसे मौजुआत पर, identity जैसे मौजुआत पर बहुत काम किया और एक human development को understand करने में जो है उसने बढ़ा अपना role play किया. Erickson married John Sarson, Erickson a Canadian born artist and they had three children together. ठीक है जी इसमें उन्होंने जो है वो बात में Erickson ने John Sarson के नामी खतून, Canadian खतून जो थी, artist थी, तो उससे जो है वो शादी की और तीन बच्चे पैदा होगे. Erickson theories continue to be influential in psychology, education and various fields. His emphasis on the social and cultural aspects of the development has contributed to a more holistic understanding of human growth. उसने जो है वो basic नी बड़ा psychology में, education और दूसरी fields में उसकी जो है theories ने बहुत influence किया और continuously करती रही. उसके अलावा जो है उसने human development के जो different aspects से उन पर social और cultural aspect का बहुत ज्यादा जो है वो effect का जिकर किया और culturally और social factors के अंदर रहते हुए उनके influence को discuss करते हुए उसने human growth को अपड़ी trail में जो है understand करने की कोशिश की और even के दूसरों को समझाने की कोशिश की. एरिक्सन received numerous awards for his contribution to psychology including the Pills Prize and the National Book Award. उसने जो है ये दोनों awards भी हासल किये उसने जितना भी काम किया था contribution की थी psychology में तो उसके सेले में जो है नतीजे में उसको ये award दिये गये. एरिक एरिक्सन passed away on 12 May 1994 in Harwich living behind a legacy of the influential work in developmental psychology. बारा माई 1994 को उसका Harwich में इंतकाल हो गया लेकिन उसने बहुत ज्यादा जो developmental psychology में अपनी एक काम की चाप छोड़ दी. उसने बहुत ज्यादा contribute की development and psychology में जो के आज तक जो है वो हम पढ़ रहे हैं. अच्छा यहां पर मैं एक चीज थोड़ी सी motivational बात करना चाह रहा हूँ, वो यह बात करना चाह रहा हूँ, देखें, मैं हमेशा का करता हूँ कि कुछ ऐसा काम कर जाएं कि दुनिया आपको याद करें. अब जिस तरह यह लोग हैं अब 1994 में उसका इंतकाल हो गया लेकिन अब उसके इंतकाल के 30 साल बाद भी हम एरिक रिक्सन को पढ़ रहे हैं तो इस मीन्स के दुनिया में आए हैं तो कुछ बजाए इसके के हम मुबाइल पे अपना वक्त जाया कर दें, सारा दिन मुबाइल को स्क्रॉल करने पे लगे रहें तो क्यों ना इस तरह का कोई अच्छा काम किया जाएं एरिक रिक्सन अरिनाउंड ड्वालमेंटल साइकॉलोजिस्ट एंड साइको एनलिस्ट पर पोज़ रथे और परस्पैन को कवर किये हुए थी जिस तरह आपने देखा शुरू ट्रस वर्सिस निस्टरस से होती है और अट यह गारण जो है वो सेट्टैग्न डास्पैर वर्स्टATION वगयरा वहां पर जाके जो है वो खते होती है इस एरा को. His theory is often referred to as the psychosocial stage theory. ठीक है? अब psychosocialist को stage theory कहां? क्यों कहा जाता है? क्योंकि उसने human development पर social और cultural aspects को बहुँँ ज्यादा जो है वो emphasis किया कि किसी भी इनसान की personality development में social और cultural aspects जो हैं वो बड़े ही important role play करते हैं. Erikson's model emphasizes the impact of the social and cultural factors on an individual's development and identity. The theory comprises eight stages each characterized by a specific psychosocial conflict that an individual must successfully navigate to achieve healthy development. उसकी eight stages पर जो मुश्तिवल वो theory है और हर stage जो है वो basically उसमें एक psychosocial conflict पाया जाता है. तो अगर कोई भी बच्चा जो है या कोई भी इनसान कोई जिससे related भी हम जिसकी भी development की बात कर रहे हूं अगर वो एक specific time period का जो conflict है उन eight stages का जो conflict है अगर वो successfully जो है वो कर लेता था उसको अचीव कर लेता था तो वो अगली stage पर जो है वो ना सिरब पहुंच जाता था बलके उसके अंदर जो है वो एक strength भी develop हो जाती थी. तो अब हम discuss कर लेते हैं उसकी stages को सबसे पहले बात कर लेते हैं trust versus mistrust पहली stage कौन सी है जी trust versus mistrust यह stage जो है वो basically infinity जीरो से लेके एक साल तक रहती है इसमें क्या होता है basically conflict इसमें क्या होता है the key conflict resolve around the influence development trust in the world and others इसमें basic चीज़ है वो दुनिया पर और दूसरे लोगों पर और यानि अपने वालदें पर अपने अजीजों कारब पर caregivers पर और दूसरी दुनिया जो दुनिया में दूसरे लोग हैं उन पर trust develop करना है trust develops when अब trust develop कैसे होता है trust develops when caregivers consistently meet the infants need for food comfort and care अगर तो जो बच्चे के वालदें हैं या caregiver हैं अगर उसकी जरूरियात को पूरा करते रहें हैं उसकी food की जरूरियात होती हैं उसकी आराम की उसकी care की जरूरत है अगर तो वह इसकी जरूरियात पूरी करते रहें तो trust develop हो जाता है ठीक है या नहीं एक उसका एतमाद develop हो जाता है लेकिन mistrust can rise if the infant's need are not met reliability ठीक है लेकिन अगर उसकी जो needs हैं जिस तरह food जो है some time जो है उसको food दे दिया बाद उकाल बचा रोई जा रहा है रोई जा रहा है हमारी आज आज कल की modern mind जो है वो बिसी के लिए उस वक्त तक बचे को दूद नहीं पिलाती ही जब तक बच्छा रो रोके क्या कहते होते हैं कि I have no words for to portray such situation of that child कि जो है वो जब तक बच्छा रो रखी होती है कि बचा रोएगा तो दूद देना है चीक है मेरी दो चार मेरे अच्छे डॉक्टर्स चैट स्पेशलिस मेरे बड़े अच्छे दोस्त भी है इवन कि मेरा brother-in-law he is a doctor तो मेरी अक्सान होती रहती है उसके साथ तो वह हम इसी बात पर जो है वो हमारा हम रोना हो रहे होते हैं इसी बात का कि जो माई हैं वो अपने बच्चों को एक हला के वो मुझे एकसर खहता होता है कि भाई होना ये चाहिए कि मा को पता होना चाहिए कि बच्चे ने तीन गहंटे बाद या चार गहंटे बाद दूद देना है हमने उसको ठीक है अगर बच्चा न तो साथ ही वो हमारी खवातीन जो है वो समझ जाती है यहां भी बूख लग गई है हाला कैसा नहीं होना चाहिए basically trust develop कब होता है जब आप continuously reliability reliability क्या होती है consistency यानि आप consistent care करें बच्चे की यह नहीं कि अब कर ली फिर शेगंटे पूचा ही नहीं बच्चे को तो इसमें क्या होता है basically food की comfort की care की नीड जो है वो आपने पूरी करनी है reliability के साथ consistency के साथ if you will got failed the mistrust will develop ठीक है आग गया जाता है autonomy versus shame and doubt और यह जो है यह basically early childhood यह एक से लेके तीन साल तक की उमर के में जो है यह issue create होता है अब इसमें conflict क्या होता है totalers start to assert their independence and autonomy in making choices अब यहां पर जो totaler होते हैं यह जो हम बच्चारली childhood को कह रहे हैं वो in dependency or autonomy in making choices अपनी choice में जो अजादी हासल करना चाहता है कि मैं खुद से अपनी मर्जी से कोई choice करूं अपनी मर्जी से कोई काम करूं encouragement and positive reinforcement for their attempts to do things independently contribute to the sense of the autonomy ठीक है अब क्या होता है अगर तो जब बच्चे अपनी मर्जी से independent contribute करेगा ठीक है तो क्या होगा आपने अगर उसने independently कोई काम किया अजादाना कोई अपनी मर्जी से काम किया आपने उसको encourage किया positive reinforcement दी तो होगा बच्चे के अंदर autonomy की feelings create होगी मतलब अपनी जो एक वो एक ब्रोसा उसके अंदर आ जाएगा क्या मैं कर सकता हूं ठीक है criticism are overly restrictive parenting may lead to shame and doubt लेकिन जब वालदें जो है वो उसे अपनी मर्जी से काम कर ले तो क्या करते हैं अच्छा भई तू बढ़ा बढ़ा हो गया हमारी हमारी ये भी families में आपने अक्सर देखा होगा कि सारी हमारी families में मुझे लगता है कभी कभार मैं कभी पढ़ू ना इस थेरी को तो मुझे लगता है पता नहीं वह एरिक्सन ने पाकिस्तानी जो है वह मौशरे को देखके ये इंडियन मौशरे को देखके ये थेरी बनाई दी अब क्या ह है क्या उसके अंदर शेम और डाउट कि जो है वह सिचुएशन क्रियेट हो जाती हो कहता है नहीं यार मैंने नहीं करना रपदनी क्या हो जाएगा आग्या जाता है जी इनिशियेटिव वर्सिस गिल्ट यानि कोई चीज भी जो है वह किसी चीज का इनिशियेट लेना कोई एक्टिविटी में इन्वाल्व होना ठीक है शुरुआत करना किसी चीज की यहां पर तो वैसक हमारे मैंने देखा है कि पाकिस्तान में तो बड़े-बड़े लोग भी इनिशियेट नहीं लेते किसी भी चीज को और इनिशियेट जो है लेना इस इस दा बेस्ट सिलूशन लोग बिजनस नहीं करते इनिशियेट लेते हो काता यार बिजनस किया ना तो पता ने क्या क्या मता आजाएगी इनिशियेट लेने से ढरते रहते हैं हमेशा सारी जिंदगे ऐसे निकाल देड़े अच्छा इसमें क्या उता है जिए चिड्रन डेलप एस सेंस ऑफ इनिशि को successful resolution occur when children are allowed to explore and take on new challenges अच्छा जी अब क्या होता है basically initiative जब बंदा लेता है बच्चे लेते हैं तो अगर आप उनको allow करने कि कोई नहीं बेटा आप काम करो चीज़ों को explore करो नहीं challenges को कबूल करो आगे बढ़ो बढ़ते रहो तो क्या होता है बच्चे इंदर initiative की feeling जो है वो create हो जाती है sense of initiative लेकर डिस्करजमिंट और overly harsh criticism can lead to feeling of guilt लेकिन क्या होगा अगर आप बहुत ज़्यादा criticism करेंगे चीक है या आप बहुत ज़्यादा criticism या discourage करेंगे बच्चे को तो क्या होगा उसके अंदर guilt feeling जो है वो create हो जाएगी वो था मुझे किसी ने कुछ नहीं कहना था तो this is all about this stage आगे लिए इंडस्ट्री वर्स इंफिरियॉर्टी यह स्के जो है यह च्छे से बारा साल तक की उमर में होती है conflict क्या होता है इसमें children develop a sense of competence and industry through social and academic activities ठीक है competence की जो एक feeling है industry की या निक प्रोडेक्टिवनेस की जो feeling है कि मैं कुछ कर सकता हूँ तो उसकी feeling जो है वो इस जो है वो stage में जो इसका खासा होता है positive experiences in school and social interactions contribute to sense of industry school में positive experiences जो होते हैं और social interactions जो बच्चे के होते हैं अगर वो अच्छे तरीके से social interaction स्टार्ट कर दे अगर school में उसके positive experiences आ जाए मतलब उसको शाबाज दी जाए वो पढ़ रहा तो उसको criticize ना किया जाए बलके उसको जो है वो encourage किया जाए to do and to move forward तो क्या होगा कि उसमें जो है वेक sense of industry यानि productivity वो कुछ करना चाहेगा वो कहेगा कि मैं कुछ करके दिखाऊंगा इनको feelings of inferiority may arise from a lack of success and recognition लेकिन अगर failure हो जाता है उसको जो है वो क्या होगा फिर feeling of inferiority अगर वो काम्याब नहीं हो पाता किसी वज़ा से तो उसके अंदर feelings of inferiority की feelings of inferiority आ जाती है कि यार मैं तो करी नहीं सकता मैं तो हूँ ही नकमा मैं नलाइक हूँ मैं किसी काम का नहीं हूँ बला बला तो इस ता करके जो है वो बच्चा उसको feeling of inferiority का शिकार हो जाका है आगे आ जाता है जी identity versus role confusion बारा से 18 साल तक कि जो उमर के बच्चे होते हैं उन में identity और role confusion का बड़ा अमल दखल होता है अब इसमें जो है वो basically वो अपनी identity बनाते हैं यह आपने देखा होगा कि यह उमर का उमसी यह adolescence की उमर है ठीक है तो हर बच्चे की इसमें ख्वाहिश होती है कि मेरी एक अपनी पहचान हो ठीक है मेरा एक role हो मैं अपना role play करूँ मतलब मेरा अलग से मिरा जो है वो एक पहचान बनी एक recognition बने मेरी अपने मकासल में काम्याब हो जाते है ठीक है जो भी वो काम कर रहे हो वो अपने एक identity बना लेती है तो क्या होगा उनके अंदर एक sense of identity के रिएड हो जाती है while undissolved conflicts यानि के वो conflicts होते हैं ना basically different के वो जो है वो अपने किसी भी चीज़ को बेतर तो पर नहीं कर पाए तो क्या होगा कि उनके अंदर जो है वो एक वो या वो अपनी पहचान नहीं बना पाए वो confused हो गए चीजों में वो अपना लग से अप में क्या करने आया हूं दुनियों में मेरा रोल क्या है इस तरह जो है वो उसका sense of self जो है बिल्कुल अंक्लियर है जी कुछ कह रहे हैं अच्छा जी आ गया जाता है इंटी मेसिज वर्सिज आइसोलेशन यांग और लूड में एटीन से अच्छा जी इंटी मेसिज वर्सिज आइसोलेशन यांग अडल्टूट में आ जाएं आप यानि का पीरिएट गुजर गया 18 साल तक 18-40 साल जो है वो इसमें आपका यांग अडल्टूट होता है इसमें कॉन्फिक्ट क्या होता है इसकरिक इंटी मेसी ठीक क्या रिलेशन्शिप इंटी मेट रिलेशन्शिप यंग अडर्स सीक्टू फॉर्म क्लोज मेनिंग्फू रिलेशन्शिप विद अदर्स लोगों के साथ यह रिलेशन्शिप करना चुलू कर देते हैं अगर तो वह बेहतरीन तरीके के साथ जो है वह रिलेशन्शिप कायम कर लें उनकाय अच्छे तालुकात लोगों के साथ बन जाएं चीक है productive तालुकात बन जाएं तो उनके अंदर जो है वो एक sense of intimacy जो है वो develop हो जाती है otherwise अगर नाम तालुकात बना सके तो feelings of isolation वो अलग थलक हो जाती है के लिए रह जाती है आगे आ जाती है जी जेनरेटिविटी वर्सिस stagnation यह middle adult road यानि 40 साल से लेके 65 साल तक अब इसका conflict basically क्या होता है पर्पस क्या होता है इसका adult focus on contributing to society through work family and community involvement अब यहां पर कैर जो adult है basically वो society में अपने काम से जो है वो society में जो है वो contribute करना चाहता है अपनी family को आगे जाना चाहता है अपनी community के काम आना चाहता है ठीक है अब a sense of generativity or contributing to the well-being of others and society foster a feeling of the accomplishment ठीक है जब कोई शक्स जो है वो successfully जो है वो कोई ना कोई अपना role play कर रहा हो society में वो किसी के काम आ रहा हो किसी की well-being के लिए जो वो काम कर रहा हो contribution कर रहा हो अच्छाई का का काम कर रहा हो तो उसके अंदर एक जो है वो achievement की feelings आती है feelings of accomplishment वो अपने आपको कामश्याफ समयता है वह समयता है कि ठीक है मैं कुछ कर रहा हूं मेरी एक वर्त है stagnation में एकर if one feels unproductive and uninvolved लेकिन अगर कोई कोई बंदा जो है वो बिलकुल अपने आपको unproductive समयता है जब वो कुछ ना कर पाए तो उसको लगता है उसके अंद मेरे कोई जो है वो esse में मैं मॉब आश्रे में कुए कंट्रिब्यूट नी कर पा रहा मैं मॉच्ए इस तरह की जो है वो की feeling होती है आगे आ जाता है जी इंटीग्रिटी वर्सिस डैस्पियर तो इंटीग्रिटी वर्सिस डैस्पियर बैसिकली 65 प्लस इर्स में जो है वह शुरू हो जाता है अब इसमें क्या होता है इंडिविज्जियल रिफलेक्ट ओन दियर लाइब अचीवमेंट्स कमिंग्टू टरम्स विद मॉर्टैलिटी अच्छा लोग जो हैं वह बैसिकली अपनी जिंदगीयों में अपनी चीवमेंट को याद करते हैं जो उन्होंने पिछली सारी जिंदगी गुजार चुकी होते हैं और टायर्मेंट के बाद की यह उमर है 65 प्लस तो उन्होंने जोक लाइफ वेल लिवड अगर तो आपने बहुत अच्छी लाइफ गुजारी हुई होगी काम किये होंगे साइटी के काम आए हुए होंगे आपने अच्छे तालुकात बनाए होंगे बड़े गोल चीव किये होंगे तो क्या होगा आपके अदर सेंस आफ इंटिग्रिटी ठी है वो क्रियेट हो जाएगी डेस्पियर में राइज फ्रॉम अनमेट गोल्स रिग्रेट्स एंट फुल्फिल ड्रीम्स लेकिन अगर आपके जो खाब जिंदगी में आपने देखे वो फुल्फिल नहीं हो सके आप अपने खाबों को पूरा नहीं कर सके आपके जो गोल है आप उनको मीट नहीं कर सके अनमिट रह गए वो ठीक है और रिग्रेशन रिग्रेट करते हैं आप चीजों को जो है वो आपके अंदर एक गिल्ट फीलिंग्स आ जा जाती है बिल्कुल कि यार मैं फुला का मैं करने सका मैं तो कोई काम ही नहीं आ सका दुनिया के तो उस व मैं खुद भी एक ठका हुवा इनसान हुआ जा तो इसमें कोई सवाल है तो आम मुझे से पूश सकते हैं इसको जो है वो मैं आपको मैंने इसको रिकार्ड कर लिया है मैं इन्शाल्ला इसको